हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे? आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं SSC phase 11 2023 का admit card कैसे डाउनलोड करना है। हमने यहाँ पर एक कैंडिडेट का admit card डाउनलोड किया है। इस वीडियो में आप सभी को admit card डाउनलोड करने की पूरी प्रोसेस बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो चलिए बिना देर के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सिंपली किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है। हमने यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया है। फिर आप सभी को सिंपली सर्च बार पर आना है एंड then यहाँ पर आने के बाद सिंपली टाइप करना है E x A M exam, फिर स्पेस देना है, फिर टाइप करना है S A R K A R I सरकारी, फिर स्पेस देना है, फिर टाइप करना है R E S U L T result I N F O info. इतना टाइप करने के बाद सिंपली सर्च करना है। फाइनली यहाँ पर आ चुका है एग्जाम सरकारी रिजल्ट डॉट इन्फो का वेबसाइट का लिंक, इस पर क्लिक कर देना और वेबसाइट को ओपन करना है। फाइनली यहाँ पर वेबसाइट कुछ इस प्रकार से ओपन हो चुका है एंड then screen को स्क्रॉल डाउन करना है। आ जाना है आप सभी को स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन करके अपकमिंग के सेक्शन में। तो चलिए फाइनली यहाँ पर स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन करके आ जाते हैं अपकमिंग के सेक्शन में। यहाँ पर आने के बाद आप सभी को सेकेंड अपडेट शो कर रहा है SSC selection post phase eleventh admit card 2023। Simply इस वाले अपडेट पे क्लिक कर देना है एंड then ये अपडेट ओपन करनी है। तो फाइनली जैसे अपडेट यहाँ पर ओपन कीजिएगा, आप सभी को यहाँ पर admit card एग्जाम डेट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। फाइनली यहाँ पर देख सकते हैं एंड यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट का सेक्शन ओपन होकर आ चुका है, जिसमें आप सभी को एग्जामिनेशन डेट देखने को मिल रहा है, जो कि फाइनली यहाँ पर सत्ताईस जून से तीस जून के बीच होने वाला है। एंड then screen को स्क्रॉल डाउन करना और आप सभी को admit card डाउनलोड करने के लिए आ जाना है डायरेक्ट इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन में। सो यहाँ पर आने के बाद आप सभी को यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर शो कर रहा है डाउनलोड admit card. तो admit card डाउनलोड करने के लिए इसके सामने सिंपली क्लिक here का ऑप्शन शो कर रहा है, सो सिंपली इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार का यहाँ पर इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पर देखने को मिल रहा है स्टेटस एंड admit card. तो आप सभी को admit card का स्टेटस देखने के लिए यहाँ पर simply registration ID fill up करनी होगी। फिर इसे आप सभी को यहाँ पर date of birth fill up करना होगा या फिर आप सभी को यहाँ पर रोल नंबर फिलअप करनी होगी and date of birth fill up करना होगा। दोनों में से आप सभी को कोई एक फिलअप करके एंड आप सभी को यहाँ पर click to know the status admit card पे क्लिक कर देना होगा। तो चलिए हम यहाँ पर ऊपर वाला फिलअप कर लेते हैं। एंड इतना फिलअप करने के बाद click to know the status and admit card पे क्लिक करना है। तो जैसे फिलअप करके यहाँ पर admit card पे क्लिक करेंगे तो आप सभी का जो admit card है यहाँ पर कुछ इस प्रकार से डाउनलोड होके आप सभी के स्क्रीन पे शो कर देगा। सो ये है admit card डाउनलोड करने की पूरी प्रोसेस, बट अभी admit card रिलीज़ हुआ नहीं है। आप सभी का जो admit card है यहाँ पर 20 जून से रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाएगा, because आप सभी का एग्जामिनेशन 27 से 30 जून के बीच होने वाला है। ठीक है, तो आप सभी का जैसे admit card जारी होता है कुछ इस प्रकार से आप सभी को डाउनलोड करना होगा। सो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।